Chawda sir lecture के यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। A-moral कोचिंग क्लास Mahidpur city की तरफ से आपको ये यूट्यूब चैनल के माध्यम से बारहवीं की भौतिकी में इस वीडियो में आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। प्लेलिस्ट बनाई है मैंने, Chapter 1 से हमने स्टार्ट किया है। धीरे-धीरे आप लोगों को बहुत सारे टॉपिक इसमें देखने को मिलेंगे। आप लोगों ने अभी तक इसका पहला वीडियो नहीं देखा है तो वो ज़रूर देख लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो ज़रूर कर लें। और वापस मैं कल जो इसके जो पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था उसके बेसिक को लेते हुए आगे बढ़ता हूँ। सबसे पहले मैंने बात की थी विद्युत ऊर्जा की, और मैंने बताया था कि वह ऊर्जा जिसके कारण किसी पदार्थ में हल्की वस्तुओं को आकर्षित करने वाला गुण उत्पन्न हो जाता है उसे विद्युत कहते हैं। और मैंने आपको एक उदाहरण देके बताया था कि जब हम सूखे बालों में कंघी को रगड़ते हैं और उस कंघी को छोटे-छोटे कागज़ के टुकड़ों के संपर्क में लेके आते हैं तो कंघी उन कागज़ के टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित करने लगती है। ऐसा किसके कारण होता है? विद्युत के कारण होता है। अब देखो, आप विद्युत का माइंड आप लोगों के अभी तक आप लोगों ने 10वीं 11वीं तक जो पढ़ा है उसके हिसाब से आप लोग सोचते हो कि विद्युत that means electricity, तो यहाँ इलेक्ट्रिसिटी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। यहाँ पे मैं स्थिर विद्युत, क्योंकि पार्ट का नाम भी स्थिर विद्युत है, तो हम स्थिर विद्युत की बात कर रहे हैं। जो भी पदार्थ होते हैं जिनमें आकर्षित करने का गुण होता है उनमें कहीं ना कहीं विद्युत जरूर होती है। या ये कह सकते हैं हम कि उस ऊर्जा को जिसके कारण किसी पदार्थ में हल्की वस्तु को आकर्षित करने का गुण उत्पन्न होता है उसको विद्युत कहते हैं, और इसे ही घर्षण विद्युत भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? घर्षण विद्युत भी कहते हैं। ठीक है। और जिस पदार्थ में वो विद्युत उत्पन्न हो जाती है वो पदार्थ हो जाता है विद्युतमय। विद्युतमय मतलब उसके अंदर विद्युत उत्पन्न हो चुकी है, इसलिए वो कौन सा हो गया? विद्युतमय हो गया। इसके पहले वीडियो में भी बताया था मैंने कि जब हाथों को इसे परस्पर संपर्क करके रगड़ते हैं तो ये गर्म हो जाते हैं। गर्म हो जाते हैं मतलब इनके अंदर कोई ना कोई इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न हो गई है, तो ये क्या हो गए? विद्युतमय हो गए। अब बात कर रही थी, मैंने आपको आवेश के प्रकार बताए थे, आवेश की डेफिनेशन नहीं बताई थी, इसलिए मैं आपको आवेश की डेफिनेशन बता देता हूं। आवेश की परिभाषा देखते हैं। आवेश, आवेश क्या होता है, या विद्युत आवेश जिसको बोल सकते हैं वो क्या होता है। ठीक है, आवेश भी बोल सकते हो, विद्युत आवेश भी बोल सकते हो।
विद्युत आवेश। विद्युत आवेश क्या होता है? ये भौतिक राशि है। एक्चुअल ये कोई टॉपिक नहीं है, मतलब वो नहीं है, मेन चीज़ नहीं है। ये क्या है? विद्युत राशि है। किसकी? यह विद्युत आवेश एक भौतिक राशि है जिसे अर्जित करने के लिए कोई पदार्थ विद्युतमय हो जाता है। मतलब विद्युत आवेश किसके अंदर होगा? जो कोई पदार्थ विद्युतमय हो जाए तो वो क्या कहलाएगा? विद्युत आवेश कहलाएगा। तो हम लिखेंगे कि विद्युत आवेश या विद्युत आवेश कुछ भी लिख सकते हैं। विद्युत आवेश एक भौतिक राशि है, एक भौतिक राशि है जिसे अर्जित करने के लिए, अर्जित करने के लिए कोई पदार्थ, कोई पदार्थ विद्युतमय हो जाता है, विद्युतमय हो जाता है तथा विद्युत गुणों का प्रदर्शन करता है, विद्युत गुणों का प्रदर्शन करता है, प्रदर्शन करता है। तो क्या होता है विद्युत आवेश? विद्युत आवेश एक भौतिक राशि है जिसे अर्जित करने के लिए कोई पदार्थ विद्युतमय हो जाता है और विद्युत गुणों का प्रदर्शन करता है। इस, ये क्या है? ये एक प्रकार की इसकी जो राशि होती है वो अदिश होती है। कौन सी होती है? अदिश। इसका जो एसआई मात्रक होता है, एसआई मात्रक वो होता है कुलाम। और इसका विमीय सूत्र जो होता है वो होता है M zero L zero T zero A, मतलब एम्पियर वाली बात हो जाती है, तो बाकी सब क्या हो जाएगा इसमें जीरो हो जाएगा। तो एसआई मात्रक कुलाम और इसका विमीय सूत्र, विमीय सूत्र M zero L zero T zero A. तो ये हो गया विद्युत आवेश। वे आवेश एक विद्युत आवेश एक भौतिक राशि है जिसे अर्जित करने के लिए कोई पदार्थ विद्युतमय हो जाता है और विद्युत गुणों का प्रदर्शन करने लगता है। इसका राशि क्या है? अदिश है, एसआई मात्रक कूलाम है और विमीय सूत्र क्या है? M zero L zero T zero A. देखिए फिजिक्स में ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है, ऑब्जेक्टिव में बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, एमपी बोर्ड के अंदर तो ऑब्जेक्टिव में बहुत ही ज़्यादा पूछी जाती है एसआई मात्रक विमीय सूत्र। इसके अलावा दूसरे बोर्ड में भी ये चीज़ें पूछी जाती है, क्योंकि यहाँ पे जब यूट्यूब में आप लोग पढ़ रहे हो तो ज़रूरी नहीं है कि एमपी बोर्ड का स्टूडेंट पढ़े, दूसरी जगह का भी स्टूडेंट हो सकता है। सभी बोर्ड की फिजिक्स लगभग सेम है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद मैंने बताया था कि आवेश कितने प्रकार के होते हैं, तो आवेश हम बता चुके हैं इसके पहले वाले वीडियो में, और बता देता हूं कि आवेश दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से आवेश होते हैं? धनावेश होता है और ऋणावेश होता है। धनावेश किसे कहते हैं? जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ने पर कांच की छड़ में उत्पन्न आवेश धनावेश कहलाते हैं। और एबोनाइट की छड़ को बिल्ली की खाल या फर से रगड़ते हैं तो जो एबोनाइट की छड़ में आवेश उत्पन्न हो जाता है वो कौन सा हो जाता है? ऋण आवेश उत्पन्न हो जाता है। तो ये दो टाइप के आवेश हो सकते हैं, एक धनावेश हो सकता है, एक ऋणावेश हो सकता है। ठीक है, अब धनावेश और ऋणावेश के बारे में कैसे जानते हैं, तो इसके बारे में भी बता देता हूं मैं कि जब धनावेश और ऋणावेश में जो गुण होते हैं वो देखते हैं, तो जब कांच की छड़ को कांच की छड़ के संपर्क में लाते हैं, इन दोनों को एक दूसरे के जब संपर्क में लेके आएंगे, ऐसे यहाँ पे मतलब संपर्क में आएंगे, इस टाइप से संपर्क में आएगी तो प्रतिकर्षण होगा। समान आवेश वालों में प्रतिकर्षण होता है। तो ये दोनों में समान आवेश है। आप जानते हो कांच की छड़ में धनावेश होता है, इसलिए ये दोनों क्या होगी? प्रतिकर्षित होगी। ऐसे ही एबोनाइट की छड़ में क्या होता है? ऋणावेश होता है, इसलिए ये दोनों भी अगर एक साथ संपर्क में आएगी तो इनमें भी क्या होगा? प्रतिकर्षण होगा। तो समान आवेशों वाले पदार्थ में प्रतिकर्षण होता है या समान आवेश जिसमें होते हैं उनमें प्रतिकर्षण होता है। और विजातीय मतलब अलग-अलग जात के होते हैं, जैसे एक धनावेश है और एक ऋणावेश है, तो उनमें क्या होता है? आकर्षण होता है। तो इसके गुण हम लिख सकते हैं, क्या इसके गुण हो सकते हैं? पहला गुण हो सकता है इसका कि धनावेश और ऋणावेश एक दूसरे को क्या करते हैं? आकर्षित करते हैं। और एक धनावेश या दोनों धनावेश या दोनों ऋणावेश अगर होते हैं तो वो एक दूसरे को क्या करते हैं? प्रतिकर्षित करते हैं। तो इसके दो गुण बनते हैं, मैं दो गुणों गुण लिख देता हूं। पहला, सजातीय आवेशों में, सजातीय आवेशों में प्रतिकर्षण होता है। और दूसरा विजातीय आवेशों में आकर्षण होता है। तो सजातीय आवेशों में क्या होता है? प्रतिकर्षण होता है और विजातीय आवेशों में क्या होता है? आकर्षण होता है। ये इन दोनों की, ये दोनों गुण हो गए इसके। ठीक है, अब किन किन चीजों में धनावेश पाया जाता है और किन किन चीजों में ऋणावेश पाया जाता है ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। एक टेबल के माध्यम से बता देता हूं धनावेश किन चीजों में पाया जाता है और ऋणावेश किन चीजों में पाया जाता है। आप लोग A-moral कोचिंग क्लास महिदपुर के माध्यम से यूट्यूब चैनल पे पढ़ रहे हैं, chawda sir Lecture में लगातार 11 वर्षों के अनुभव के साथ आप लोग मेरे अनुभव से आप लोग पढ़ रहे हैं यूट्यूब पे। देखिए, कांच की छड़ में धनावेश होता है। इसके अलावा ऊनी जो कपड़ा होता है, ऊनी कपड़ा जो आप पहनते हो उसमें धनावेश होता है। ऊनी कोट वगैरह जो पहनते हो आप लोग, गर्म कपड़े जितने भी होते हैं उन सभी में क्या होता है? धनावेश होता है, याद रखना। ऊनी गलीचा, ऊनी कोट, ऊनी कपड़ा या कांच की छड़, इन सब में क्या होता है? धनावेश होता है। और रेशम का कपड़ा, मतलब जो चिकना रेशमी कपड़ा होता है उसमें, और एम्बर, एबोनाइट, रबर की छड़ या रबड़, इन सब में क्या होता है? ऋणावेश होता है। इसके अलावा प्लास्टिक, प्लास्टिक शीट, इनमें भी ऋणावेश होता है। आप लोगों ने देखा होगा ज़्यादातर काम करने वाले या इलेक्ट्रिक का काम करने वाले रबड़ के जूते पहनते हैं, क्योंकि उनमें भी ऋणावेश होता है। रबड़ के जूते, इन सभी में क्या होता है? ऋणावेश होता है। ठीक है, तो ये हो गए धनावेश और ऋणावेश की बातें। अभी तक हमने जो पढ़ाया उसमें आपको मैंने विद्युत बता दिया, आवेश बता दिया, आवेश के प्रकार बता दिए, आवेश के गुण बता दिए और आवेश की टेबल बता दी कि किसमें आवेश धनावेश होता है और किसमें ऋणावेश होता है। अगला टॉपिक देखते हैं विद्युत आवेश के मूल गुण। विद्युत आवेश के विद्युत आवेश के मूल गुण। तो विद्युत आवेश के जो मूल गुण होते हैं वो तीन होते हैं। पहला होता है आवेश का संरक्षण। आप लोगों ने संरक्षण का सिद्धांत वैसे इलेवेंथ में पढ़ रखा है। आवेश का संरक्षण। दूसरा आवेश का क्वांटीकरण। और तीसरा आवेश की योज्यता, आवेशों की योज्यता। देखो, आप YouTube चैनल के माध्यम से पढ़ रहे हैं तो अभी तक आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दूसरी बात, YouTube पे बहुत डिटेल में आपको ये चीज़ें मिलेगी। मेरे माध्यम से आप लोगों को एक एक टॉपिक, एक एक बात जिससे आप लोगों को आगे जब कंपटीशन एग्ज़ाम देने जाएं जिसमें उसमें भी दिक्कत नहीं आए, एक एक छोटी छोटी बातें आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से समझाने को मिलेगी। जब हम पर्सनली कोचिंग पे पढ़ाते हैं तो एक साल में फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों के कोर्स पूरे करने होते हैं एक घंटे में, तो वहाँ पे इतनी डिटेल में हम नहीं बता पाते हैं, वहाँ पे सारी चीज़ें नहीं हो पाती है। पर यूट्यूब पे तो बहुत टाइम है, टाइम ही टाइम होता है, इसलिए यहाँ पे एक एक बात आप लोगों को डिटेल में बता रहा हूँ मैं। बात करते हैं आवेश का संरक्षण। आवेश का संरक्षण क्या कहता है? आवेश का संरक्षण किसी विलगित अथवा पृथक्कृत निकाय का कुल आवेश संरक्षित रहता है।
विलगित अथवा पृथक्कृत निकाय, मतलब विलगित मतलब ये कह सकते हैं कि अलग अलग भाग में हो, मिक्स मिक्स वाली बात नहीं है। पृथक्कृत अलग अलग और विलगित मतलब मिक्स, सॉरी विलगित मतलब मिला हुआ, पृथक्कृत मतलब अलग अलग, दोनों की बात कर रहा है वो। किसी विलगित अथवा पृथक्कृत निकाय का कुल आवेश संरक्षित रहता है। किसी विलगित अथवा पृथक्कृत, अलग अलग भी लिख सकते हो आप यहाँ पे, पृथक्कृत निकाय का निकाय का कुल आवेश संरक्षित रहता है। रहता है। तो किसी विलगित अथवा पृथक्कृत निकाय का कुल आवेश क्या रहता है? संरक्षित रहता है। ये हमारा कौन सा हो जाएगा? आवेश का क्वांटीकरण का सिद्धांत, सॉरी आवेश का संरक्षण का सिद्धांत हो जाएगा। इसको अगर हम एक उदाहरण के माध्यम से समझाना चाहें तो ये कह सकते हैं कि जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है, मैंने उदाहरण पहले भी बताया था आपको, जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है तो कांच की छड़ में धनावेश उत्पन्न हो जाता है। अब देखो, कांच की छड़ में अगर धनावेश उत्पन्न होगा तो डेफिनेटली रेशम के कपड़े में क्या उत्पन्न होगा? ऋणावेश उत्पन्न हो जाएगा। जांच करने पर पता चलता है कि कांच की छड़ में धनावेश की मात्रा रेशम के कपड़े में ऋणावेश की मात्रा के क्या होती है? बराबर होती है। इस प्रकार धनावेश और ऋणावेश का जो बीजगणितीय योग होता है वो शून्य हो जाता है, मतलब plus minus equals to zero. तो उन दोनों की मात्रा क्या होती है? बराबर होती है, जिससे उनका बीजगणितीय योग क्या हो जाता है? शून्य हो जाता है, जो वास्तव में रगड़ने के पूर्व था। रगड़ने के पूर्व मान लो कि ये कोई चीज़ है, ये ये पेज ही ले लिया मैंने, ये मान लो आपका क्या है, रेशम का कपड़ा है और ये मेरी कांच की छड़ है। अगर मैं इसके ऊपर रगड़ रहा हूँ, इसके पहले क्या था, रगड़ा नहीं था, जब इसके पहले इन दोनों का आवेश कितना था, शून्य था। हमने इसको रगड़ा, इसको धनावेश मिल गया छड़ को, कपड़े को ऋणावेश मिल गया। अब इसका धनावेश इस कपड़े के ऋणावेश के क्या है, लगभग बराबर है, तो दोनों का बीजगणित योग क्या हो गया, शून्य हो गया। अतः आवेश का संरक्षण का सिद्धांत इसमें सिद्ध होता है, ये उसका उदाहरण हो जाएगा। अब बात करते हैं आवेश का क्वांटीकरण। महत्वपूर्ण नियम है, परीक्षाओं में पूछा जाता है, कंपटीशन एग्जाम में भी पूछा जाता है, ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है। आवेश का क्वांटीकरण का सिद्धांत।
आवेश का क्वांटीकरण सिद्धांत। देखिए, थोड़ी सी मेरी जो हैंड राइटिंग है वो पेन से थोड़ी कम जमती है, क्योंकि कारण ये कि अभी लॉकडाउन होने की वजह से जो मार्केट ऑफ है तो मार्कर वगैरह नहीं मिल रहे हैं, इसलिए मैं आपको पेन और पेपर के माध्यम से पढ़ा रहा हूँ। जब आने वाले समय में जब लॉकडाउन ओपन हो जाएगा तो आपको बोर्ड के ही माध्यम से मैं पढ़ूंगा। कुछ वीडियो मैंने बोर्ड के माध्यम से डाल भी रखे हैं इंग्लिश के। आप इंग्लिश अगर पढ़ना चाहते हैं मेरे यूट्यूब चैनल से तो आप लोग बोर्ड मेरे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। वहाँ पे सारे टेंस, बहुत सारी इंग्लिश की चीज़ें आप लोगों को उस वीडियो के अंदर मिलेगी। तो बात करते हैं इस नियम की। सभी मुक्त आवेश परिमाण में आवेश की मूल इकाई ई के पूर्ण गुणज में होते हैं, या ये कह सकते हैं, मैं एक बार करता हूं, पहले आप लोगों को लिख के समझा देता हूं। सभी मुक्त आवेश की सभी मुक्त आवेश परिमाण में, याद रखना physics में ग्यारहवीं में भी, खैर मेरे जो स्टूडेंट है वो तो जानते हैं, पर जो अदर स्टूडेंट है वो ध्यान रखें, परिमाण physics के अंदर परिमाण का मतलब परिणाम ही होता है, ठीक है। हम जनरली जो परिणाम शब्द यूज करते हैं, क्या करते हैं, परिणाम मतलब रिजल्ट, वो ही physics का परिमाण है, ठीक है, परिमाण शब्द है। तो आवेश का क्वांटीकरण सिद्धांत क्या कहता है, सभी मुक्त आवेश परिमाण में आवेश की मूल इकाई ई के पूर्ण गुणज के रूप में होते हैं। परिमाण में आवेश की मूल इकाई ई के पूर्ण गुणज के रूप में के या पूर्ण गुणज में होते हैं भी लिख देंगे तो चल जाएगा, इकाई के पूर्ण गुणज में होते हैं। तो क्या हो गया, सभी मुक्त आवेश परिमाण में आवेश की मूल इकाई ई के पूर्ण गुणज में होते हैं। अब आवेश को कैसे मानते हैं, आपको बता दूं, आवेश को क्यू से बताते हैं। कैसे? आवेश को क्यू से बताते हैं। तो हम मान लेते हैं आवेश क्यू अगर हो तो, क्यू हो तो Q equals to plus minus N E. E क्या है? मूल इकाई ई, और किसके? पूर्ण गुणज के रूप में, मतलब एन, एन कुछ भी हो सकता है, वन टू थ्री फोर फाइव, अब प्लस में भी हो सकता है, माइनस में भी हो सकता है। तो आपका आवेश के क्वांटीकरण का सिद्धांत का जो मान हो जाएगा वो Q equals to क्या हो जाएगा, प्लस माइनस एन ई, जहां n बराबर वन टू थ्री फोर फाइव। कुछ टीचर यहाँ प्लस माइनस नहीं लिखते हैं तो फिर यहाँ पे प्लस माइनस की बातें लिखनी पड़ती है, ठीक। तो ये हो गया आपका आवेश का क्वांटीकरण का सिद्धांत कि सभी मुक्त आवेश परिमाण में आवेश की मूल इकाई ई के पूर्ण गुणज के रूप में होते हैं। आवेश अगर Q हो तो Q equals to plus minus N E, जहां n बराबर एक दो तीन चार। थर्ड नियम मैंने बोला था आवेशों की योज्यता। तो आवेशों की योज्यता क्या होती है ये भी बता देता हूं मैं आप लोगों को। उसके पहले मैं एक छोटा सा, हाँ, यहाँ पे एक उदाहरण या सवाल के रूप में आप लोगों को बताना चाहता हूँ। चलो पहले मैं आपको आवेशों की योज्यता के बारे में बता देता हूँ। आवेशों की योज्यता क्या होती है? विद्युत आवेश योज्य होते हैं। योज्य मतलब क्या होता है? जोड़ने वाले, ठीक है। तो आवेशों की योज्यता, आवेशों की योज्यता, विद्युत आवेश, विद्युत आवेश योज्य होते हैं। किसी भी पदार्थ में कुल आवेश उसके विभिन्न भाग में उपस्थित समस्त आवेशों के बीजगणितीय योग के बराबर होते हैं। किसी भी भाग में, किसी भी पदार्थ में कुल आवेश उसके विभिन्न भागों में उपस्थित उपस्थित समस्त आवेशों के बीजीय योग के, या बीजगणितीय योग भी लिख सकते हैं, बीजीय योग के बराबर होता है।
अब थोड़ा सा देखो ये क्रिटिकल है, यहाँ पे स्पष्ट बात नहीं हो रही है, पर वो कह रहा है कि जितना भी कुल आवेश होता है वो उसके विभिन्न भाग, मतलब अलग-अलग भाग में जो आवेश होता है उसके कुल योग के बराबर होता है। ठीक है, मान लो कि किसी के अलग-अलग भाग में आवेश Q1, Q2, Q3 हो तो उस पदार्थ का कुल आवेश क्या हो जाएगा? हाँ, Q बराबर Q1 plus Q2 plus Q3, मतलब उन सबका योग। जैसे विभिन्न भागों का आवेश, विभिन्न भागों में Q1, Q2, Q3 आवेश हो तो, हो तो उस पदार्थ का आवेश, पदार्थ का आवेश या कुल आवेश Q बराबर Q1 plus Q2 plus Q3 plus up to so on, मतलब सारे उसका बीजगणितीय योग कितना हो जाएगा? Q हो जाएगा। तो ये हमारे हो गए कितने? तीन सिद्धांत हो गए। विद्युत आवेश के मूल गुण कितने हो गए? तीन हो गए। एक आवेश संरक्षण का नियम, दूसरा आवेश का क्वांटीकरण और तीसरा हो गया आवेश की योज्यता। तो अभी तक मैंने आप लोगों को जो पढ़ाया है वो सब आवेश के बारे में पढ़ाया है और घर्षण विद्युत या विद्युत के बारे में स्टार्टिंग की थी मैंने। आप लोग चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएगी। आप लोग मुझसे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें, अपने दोस्तों को शेयर करें और जितना ज़्यादा आप लोग चैनल को, अ, शेयर करेंगे उतने ज़्यादा वीडियो आप लोगों को चैनल के ऊपर देखने को मिलेंगे। धन्यवाद।